Dear students, twelfth class physics के फर्स्ट चैप्टर वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र के आठवें लेक्चर में आपका स्वागत है। और इस लेक्चर का मुख्य टॉपिक है विद्युत क्षेत्र। विद्युत क्षेत्र टॉपिक के अंतर्गत सबसे पहले हम ये समझेंगे कि विद्युत क्षेत्र होता क्या है, Electric field होता क्या है, और फिर परीक्षण आवेश की अवधारणा को हम समझेंगे कि परीक्षण आवेश या टेस्ट चार्ज क्या होता है, और उसके बाद जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यानी इंटेंसिटी ऑफ Electric field या Electric field इंटेंसिटी, और फिर एक बिंदु आवेश के कारण, एक पॉइंट चार्ज के कारण जो है Electric field क्या होता है, विद्युत क्षेत्र जो है क्या होता है, इसका फार्मूला हम निकालना सीखेंगे। और इसी तरह से अगर हमारे पास कई सारे आवेश हैं, इस आवेशों के निकाय के कारण जो है Electric field क्या बनेगा ये भी हम देखेंगे। जैसे हमने बलों के लिए जो अध्यारोपण का सिद्धांत हमने पढ़ा था, ठीक उसी तरह से इस टॉपिक के अंतर्गत हम विद्युत क्षेत्रों के अध्यारोपण के सिद्धांत का अध्ययन करेंगे, जो बिल्कुल सिमिलर ही हैं। तो बहुत ही आसान हमारा आज का लेक्चर है, लेकिन इतना ही इम्पोर्टेंट भी है, बेसिक भी है, तो इसे समझना ध्यान से ज़रूरी है। तो आज का मुख्य टॉपिक विद्युत क्षेत्र डिस्कस करने से पहले हम एक बात अच्छी तरह से समझ चुके हैं कि जब भी एक आवेश के नज़दीक एक बिंदु आवेश हम लेकर के आते हैं तो ये बिंदु आवेश या तो आकर्षण बल का अनुभव करेगा या फिर प्रतिकर्षण बल का अनुभव करेगा। तो यदि हम इन दोनों आवेशों के बीच का जो बल है, सिर्फ बल जानने के ही इच्छुक है, तो हमारे पास कूलाम का नियम जो है वो काफ़ी है। और इसी तरह से अगर मान लीजिए हमारे पास कई सारे आवेश हैं या एक आवेशों का एक निकाय है पूरा, इस पूरे निकाय के कारण जो है किसी बिंदु आवेश पर अगर हम बल ज्ञात करना चाहते हैं तो हमारे पास दूसरा जो है अध्यारोपण का सिद्धांत काफ़ी है। लेकिन अब एक क्वेश्चन अराइज ये होता है कि देखिए, जब ये दोनों आवेश जो है एक दूसरे को स्पर्श ही नहीं कर रहे हैं, एक दूसरे को टच ही नहीं कर रहे हैं, तो फिर बल कैसे लगा रहे होंगे? ठीक है, सोचने वाली बात है। या अगर हम दूसरे शब्दों में बात करें तो भाई इस आवेश को क्या पता लग गया भाई तेरे पड़ोस में ये आ गया है, यहाँ पर तेरे नज़दीक ही आ गया और तुझे बल लगाना है। ठीक है, तो देखिए हमारे इसी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन का आंसर देने के लिए हम एक नई कंसेप्ट इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, एक नई अवधारणा इंट्रोड्यूस कर रहे हैं जिसका नाम है विद्युत क्षेत्र।
कि विद्युत क्षेत्र या Electric field होता क्या है। कि जैसे मान लेते हैं हमारे पास ये एक आवेश है और हम ये मान के चलते हैं कि इस आवेश के चारों ओर जो है एक ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पर अगर कोई दूसरा आवेश इसके अंदर एंट्री करता है ना, तो इस क्षेत्र में घुसते ही ये इसके ऊपर कोई ना कोई एक्शन करता है। ठीक है, ये पहले वाला जो आवेश है इस आवेश पर क्या करेगा, एक एक्शन करेगा। ठीक, तो उसकी वजह से जो है यहाँ पर जो इस क्षेत्र में घुसने वाला जो चार्ज है, जो आवेश है, उसको यहाँ इसकी प्रेजेंस का अनुभव होता है, यानी एक किस्म से एक बल लगता है। तो देखिए यहाँ से हम विद्युत क्षेत्र की परिभाषा कुछ इस तरह से दे सकते हैं कि किसी विद्युत आवेश के चारों ओर वह क्षेत्र, जैसे ये विद्युत आवेश है, इसके चारों ओर का ये क्षेत्र जिसमें रखे किसी अन्य आवेश के द्वारा, जिसमें ये देखिए अन्य आवेश हमने रख दिया है, अन्य आवेश के द्वारा आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल का अनुभव होता है। तो इनकी नेचर पे डिपेंड करेगा कि अगर दोनों सेम है तो प्रतिकर्षण, अगर अपोजिट है तो आकर्षण बल होगा। ठीक, तो एक बार फिर से किसी विद्युत आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें रखे किसी अन्य आवेश के द्वारा आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का अनुभव होता है, तो ये वाला जो क्षेत्र है ये पहले आवेश का विद्युत क्षेत्र कहलाता है। ठीक, ये पहले आवेश का क्या है, विद्युत क्षेत्र कहलाता है। अब देखिए कि विद्युत क्षेत्र के बारे में और ख़ास बात कि सबसे पहले जो है फैराडे नामक साइंटिस्ट ने जो है ये कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किया था, ये अवधारणा में दी थी विद्युत क्षेत्र की। और और ये भी माना गया कि ये जो विद्युत क्षेत्र है ये एक सदिश क्षेत्र है, और मैथमेटिकली इसको अगर हम स्टडी करेंगे ना तो विद्युतीय क्षेत्र को जो है विद्युत क्षेत्र तीव्रता के रूप में हम स्टडी करते हैं, Electric field इंटेंसिटी के रूप में जो है इस क्षेत्र की हम स्टडी करते हैं, जो हमारा नेक्स्ट स्लाइड में हम विद्युत क्षेत्र तीव्रता ही पढ़ेंगे। अब आगे विद्युत क्षेत्र तीव्रता या Electric field इंटेंसिटी की परिभाषा को समझने से पहले जो है एक छोटा सा कंसेप्ट हमारे पास और आता है, जो है परीक्षण आवेश या टेस्ट चार्ज क्या होता है। परीक्षण आवेश या टेस्ट चार्ज को हम क्यू जीरो से डिनोट करते हैं। वास्तव में ये क्यू जीरो है क्या, ये परीक्षण आवेश है क्या? ये एक बहुत ही छोटा पॉजिटिव आवेश होता है, एक धनात्मक बिंदु आवेश होता है, और ये मान के चलते हैं कि इस आवेश का अपना कोई विद्युत क्षेत्र नहीं होता। ठीक, और विद्युत क्षेत्र न होने का मतलब ये है कि ये अपने नज़दीक अगर कोई दूसरा आवेश होता है तो उसके ऊपर कोई बल नहीं लगाता, बल्कि अपने नज़दीक और जितने भी आवेश है ना उनके बलों को ये अनुभव करता है, लेकिन उनको उनके ऊपर ये बल नहीं लगाता। वास्तव में ये क्या है कि एक काल्पनिक आवेश है, काल्पनिक चार्ज है, वास्तविकता इसमें नहीं है, लेकिन फिर भी ये कंसेप्ट को क्लियर करने में बहुत ही हमारा मददगार होता है। तो ये देखिए कि परीक्षण आवेश के बारे में हमने लिखा है कि ये अत्यंत अल्प धन बिंदुवत आवेश होता है, बहुत ही छोटा स्मॉल टीनी पॉइंट चार्ज होता है और पॉजिटिव हम इसको मान के चलते हैं। और ये हम मान के चलते हैं कि इसका कोई अपना विद्युत क्षेत्र नहीं होता, अर्थात परीक्षण आवेश जो है अपने निकट स्थित अन्य आवेशों पर कोई विद्युत बल नहीं लगाता, ठीक, किंतु इन आवेशों द्वारा अपने ऊपर लगाए गए विद्युत बलों का अनुभव करता है। ठीक, वास्तव में परीक्षण आवेश क्या है, एक काल्पनिक आवेश है, फिक्टिशियस चार्ज है। ये काल्पनिक, फिक्टिशियस का मतलब काल्पनिक ही होता है, ये वास्तविक नहीं है। लेकिन इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, कंसेप्ट को समझने में इसकी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। अब यहाँ देखिए कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता या विद्युत क्षेत्र तीव्रता भी इसको सीधा बोल देते हैं, इंटेंसिटी ऑफ Electric field. ये क्या है, मान लेते हैं कि हमारे पास ये एक यहाँ पर कोई आवेश है क्यू, और ये जो इतना इतना है इसका क्या है, विद्युत क्षेत्र है। इस विद्युत क्षेत्र के किसी भी बिंदु पर, ठीक है, इस विद्युत क्षेत्र में किसी भी बिंदु पर जो है हम क्या करते हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मान लीजिए इस बिंदु पे हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता देखनी है, तो यहाँ पर हम क्या रखेंगे, एक इकाई धनावेश रखेंगे। ठीक, इकाई धनावेश, परीक्षण धनावेश रखेंगे हम। तो इस इकाई धन परीक्षण आवेश पर जितना बल लगेगा ना, वो बल क्या है, इस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। तो यहाँ से देखिए कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो हम किस तरह से परिभाषित कर सकते हैं। विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर, कहाँ डिफाइन करेंगे हम इसे, विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर स्थित एकांक धन परीक्षण आवेश, एकांक धन परीक्षण आवेश पर जितने बल का अनुभव होता है, इस पर जितना बल लगता है उसे उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। अगर यहाँ पर अधिक बल लग रहा होगा तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अधिक और कम बल लग रहा होगा तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कम है। तो यहाँ पर मान लिया कि मेरे पास अगर मैं इकाई धन आवेश यानी वन कुलाम रखूँगा ना, तो बहुत बड़ा आवेश हो जाएगा और इसके क्षेत्र को डिस्टर्ब कर देगा। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार कोई टेस्ट चार्ज रख लेता हूँ यहाँ पर क्यू जीरो, ठीक, एक परीक्षण आवेश रख लिया। क्यू जीरो पर मान लेते हैं कितने बल का अनुभव हुआ, एफ बल का अनुभव हुआ है। ठीक है, क्यू जीरो पर कितने बल का अनुभव हुआ है, एफ का। और फिर यहाँ से मैं कैलकुलेशन के द्वारा निकाल लूँगा कि अगर यूनिट आवेश हमारे पास एक आवेश है तो इस पर कितना बल लगेगा, एफ बाई क्यू जीरो। ठीक, और इकाई आवेश पर जो बल लगता है उसे तो हम क्या कहते हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, Electric field इंटेंसिटी कहते हैं, और इसे हम ई वेक्टर से डिनोट करते हैं। तो ये वाला क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ही तो है।
कि इकाई आवेश पे जितना बल लगे वो हमने निकाल लिया और वो किसके बराबर है, एफ बाई क्यू जीरो के बराबर। ठीक, तो मोस्टली क्वेश्चन में हम ये फार्मूला यूज़ कर लेते हैं, लेकिन हम और ज़्यादा एक्यूरेटली लेना चाहें तो हम इस टेस्ट चार्ज को, परीक्षण आवेश को बहुत छोटा बनाएंगे, इतना छोटा बनाएंगे कि यहाँ पर इसका जो विद्युत क्षेत्र है बिल्कुल नेग्लेक्ट हो जाए। ठीक, यानी इस पर हम एक लिमिट लगा देंगे कि कैसे लगाएंगे कि ई बराबर विद्युत क्षेत्र तीव्रता किसके बराबर होगी कि limit Q zero tend to zero. बहुत ही छोटा है ये, लिमिट लगाने का मतलब बिल्कुल ज़ीरो के नज़दीक है लेकिन ज़ीरो नहीं है। ठीक, ये इसका एग्जैक्ट फार्मूला है। क्लियर। लेकिन मोस्ट ऑफ न्यूमेरिकल्स में ये वाला फार्मूला हम यूज़ कर लेते हैं। अब हम बात करते हैं कि ई का जो मात्रक है वो क्या है। ई का मात्रक, तो मात्रक तुम फार्मूले से निकाल सकते हैं। ई का जैसे फार्मूला है, ऊपर क्या है बल, नीचे आवेश। तो बल का आवेश क्या होता है, सॉरी बल का जो मात्रक होता है वह क्या होता है, न्यूटन, और आवेश का क्या होता है, कूलाम। तो न्यूटन प्रति कूलाम जो है ई का मात्रक हो जाएगा। ठीक, और नेक्स्ट चैप्टर में हम देखेंगे कि वोल्ट पर मीटर भी इसका एक मात्रक होता है, लेकिन वो अगले चैप्टर में हम देखेंगे। ठीक, अब इसका अगर विमीय सूत्र हम देखें, ठीक है, कौन सा सूत्र, इसका विमीय सूत्र या डायमेंशनल फार्मूला जो है, इसका विमीय सूत्र हम देख रहे हैं ई का। ठीक, तो विमीय सूत्र भी आप इसी फार्मूले से निकाल सकते हो। बल का जो विमीय सूत्र है वो क्या है, M L T minus two या M one L one T minus two. ठीक, और आवेश का जो विमीय सूत्र है वो हम क्या लेते हैं, ए टी लेते हैं, ए वन टी वन। ठीक, तो यहाँ से जब इसको सॉल्व करेंगे तो M one L one T minus three and A, ठीक है, ए वन कर दो चाहे। ओके, तो ये देखिए ई का विमीय सूत्र हो गया। एक नंबर में आपसे ये पूछा जा सकता है। अब हम बात कर लेते हैं कि जैसे ई के ऊपर हम वेक्टर लगा रहे हैं, यानी एक सदिश राशि इसको मान के चल रहे हैं, तो इसकी दिशा कौन सी होती है। अगर हमारे पास यहाँ पर धन आवेश है धन आवेश है तो यहाँ पर देखिए अगर हम टेस्ट चार्ज रखें, टेस्ट भी कैसा मान के चले, हम पॉजिटिव मान के चले, परिभाषा के अंदर भी हम धन परीक्षण आवेश मान के चले, तो यहाँ पर पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपेल करता है। अगर ये पॉजिटिव है तो ये इसको रिपेल करेगा, यानी अगर हमारे पास यहाँ पर धन आवेश है सेंटर में तो ए की जो दिशा है वो हमेशा ही कहाँ होगी, बाहर की तरफ होगी, कहीं किसी भी डायरेक्शन में ले लें इस तरह से, ठीक है, यहाँ पर इस तरह से त्रिज्या के रूप में बाहर की तरफ होगी। क्लियर। और अगर ये ऋण आवेश होता तो ऋण आवेश होता तो इस पर बल की दिशा कौन सी होती, ये होती, जो बल की दिशा है वही यहाँ पर ई की दिशा होगी, और यहाँ पर त्रिज्या के अलोंग, ठीक है, और आवेश की तरफ जो है ई की दिशा होगी, ठीक। अब इसके अलावा एक इम्पोर्टेंट बात मैं आपको और बता देता हूँ कि मान लेते हैं कि हमारे पास यहाँ पर ये कोई एक विद्युत क्षेत्र है, ठीक है, और इसकी तीव्रता जो है कितनी है, ई है, और इस विद्युत क्षेत्र के अंदर जो है हम एक कोई भी आवेशित कोई भी एक आवेश रख देते हैं क्यू, ठीक। क्यू आवेश अगर इस पर रखेंगे तो इस पर नेचुरल सी बात है कि विद्युत क्षेत्र में आएगा तो बल तो लगेगा। अब इस पर कितना बल लगेगा, तो देखो कि यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बराबर एफ बाई क्यू जीरो है, तो एफ का सूत्र क्या होगा, क्यू इंटू ई के बराबर हो गया। तो यहाँ पर जो बल लगेगा इसके ऊपर वो किसके बराबर होगा, क्यू इंटू ई के बराबर होगा, ठीक। और अगर यहाँ पर हम नेगेटिव चार्ज रख देंगे तो बल की दिशा जो है वो विपरीत हो जाएगी। क्लियर। तो जैसे मान लिया अपन धनात्मक आवेश रखा है तो जो ई की दिशा है वही क्या होगी, यहाँ बल की दिशा होगी, ठीक। और अगर आपने यहाँ पर ऋणात्मक आवेश रख दिया तो बल की दिशा जो है वो अपोजिट हो जाएगी, ई ई की जो दिशा है ना उससे विपरीत दिशा हो जाएगी बस। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र। कि हमारे पास एक कोई पॉइंट चार्ज है, मान लेते हैं कि यहाँ पर पॉइंट चार्ज क्यू है, इसके कारण हम किसी पॉइंट पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता ज्ञात करना चाहते हैं। तो यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र जो लिखा है इसका मतलब विद्युत क्षेत्र तीव्रता ही है, और हम मो मोस्टली जगह पर, ज़्यादातर जगह पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता की जगह पर विद्युत क्षेत्र शब्द ही यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं कि हमारे पास ये एक बिंदु आवेश है क्यू, इसको हमने एक बिंदु ओ पर रखा हुआ है, यहाँ से कुछ दूरी पर एक दूसरा बिंदु है पी, और इस पर हमने एक परीक्षण आवेश रख दिया, परीक्षण आवेश मैंने रख दिया यहाँ पर क्यू जीरो, ठीक। ओ और पी के बीच की जो दूरी है यहाँ से ओ और पी के पूरी बीच की जो दूरी है वो कितनी है, आर मान लेता हूँ मैं, ठीक है। ये यहाँ से पूरी दूरी है यहाँ तक, ओके।
तो अब यहाँ पर अगर हम कोई परीक्षण आवेश क्यू ज़ीरो रखेंगे तो इस पर बल कितना लगेगा। बल ज्ञात करने के लिए मैं क्या करूँगा, कूलाम का नियम यूज़ करूँगा। एक बटे चार pi epsilon naught capital Q into ये टेस्ट चार्ज लगा देता हूँ क्यू ज़ीरो बाई में आर स्क्वायर। ठीक, अब अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहूँ तो देखिए ये मैं धनावेश मान के चला हूँ, टेस्ट चार्ज हमारा धनावेशित होता ही है। तो यहाँ पर देखिए कि जो बल की दिशा है, जो बल की दिशा है वो ये रहेगी। ठीक, तो इस बल की दिशा में जो इकाई सदिश है वो मैं आर कैप मान लेता हूँ। तो देखिए कोई भी वेक्टर जो है वो किसके बराबर होता है, कोई भी सदिश किसके बराबर होता है, सदिश का परिणाम गुणा में उस सदिश की दिशा में एक इकाई सदिश। तो ये तो बल का परिणाम हो गया, और इस बल की दिशा में इकाई सदिश क्या है, आर ये। ठीक, अब हमें यहाँ पर ज्ञात क्या करना है, हमें यहाँ पर ई ज्ञात करना है, Electric field इंटेंसिटी ज्ञात करनी है, विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है। और विद्युत क्षेत्र का जो सूत्र है हमारे पास, विद्युत क्षेत्र का जो सूत्र है वो क्या है, एफ बाई क्यू जीरो है। बस लगा दीजिए सूत्र, निकल जाएगा हमारे पास ई एक बटे में चार पाई एप्सिलॉन not, एक बार तो आपकी वैल्यू रख रहा हूँ, Q into Q zero by R square into R एकांक सदिश, और इसको भाग देना मुझे क्यू ज़ीरो से, तो मैं क्यू ज़ीरो यहीं डाल देता हूँ। ठीक है, और क्यू ज़ीरो से क्यू ज़ीरो कैंसिल, तो जो ई की वैल्यू है हमारे पास यहाँ से क्या आ गई, ये आ गई one by four pi epsilon naught Q by R square into E एकांक सदिश। तो this is electric field intensity due due to a point charge. Okay, अब देखिए कि जो मैंने नोट्स आपके लिए तैयार किए हैं उसमें यहाँ पर one by four pi epsilon naught की जगह स्मॉल के भी मैंने कई जगह यूज़ किया है, Q by R square into R unit vector, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए यूज़ कर दिया है। बाकी के का मतलब आपको पता ही है, जो हमने कूलाम के नियम में यूज़ किया था, small k means one by four pi epsilon naught ही होता है। अब इसके अलावा अगर ये आवेश जो है दोनों हवा के बजाय किसी माध्यम में सेपरेटेड है, तो अगर माध्यम में सेपरेटेड है तो यहाँ पर एप्सिलॉन not की जगह पर क्या लग जाएगा, एक साथ में, अगर ये किसी माध्यम में है तो माध्यम में है तो E बराबर एक बटे फोर पाई एप्सिलॉन, सीधा एप्सिलॉन कह दो, Q by R square into R cap. ये भी फार्मूला बनता है। कई बार हम क्या करते हैं, epsilon naught into epsilon R, उस माध्यम की जो रिलेटिव परमिटिविटी है वो भी हम यहाँ पर डाल देते हैं। ठीक है, एप्सिलॉन आर की बजाय जो है इसका डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी हम डाल देते हैं, जिसको हम हिंदी में पैराविद्युतांक भी हम कह देते हैं। ठीक है, एप्सिलॉन आर की जगह पर आप कैपिटल के भी यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो अगर इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर मैं एक बार आपको कैपिटल के लिख करके दिखा देता हूँ, थोड़ा सा ये समझना ज़्यादा आसान रहता है क्योंकि ये वाला जो ना ग्रीक अल्फ़ाबेट है ये थोड़ा समझ कम आता है। ठीक है, तो ये लो सी फोर पाई एप्सिलॉन नोट और साथ में कैपिटल के लगा दिया। ठीक है, तो कैपिटल के की वैल्यू मान लीजिए कि अस्सी है किसी मीडियम के लिए, तो वहाँ पर कहने का मतलब ये होगा कि जो विद्युत क्षेत्र है या विद्युत क्षेत्र तीव्रता जो है वो अस्सी गुना कम हो जाएगी। क्लियर है। अब देखिए कि इस फार्मूले से मैं एक इम्पोर्टेंट डिस्कशन आपको और करवाने जा रहा हूँ कि यहाँ से देखिए one by four pi epsilon naught ये कांस्टेंट है, ये स्थिर है, क्यू हम स्थिर मान के चलते हैं। ठीक है, कि किसी पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट में क्यू क्या है, स्थिर है, तो वेरिएबल क्या रह गया, सिर्फ आर ही तो रह गया। ठीक, और अगर मैं सिर्फ ई का क्या लूँ, अगर परिणाम लूँ, तो ई का जो परिणाम है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर के। ठीक, ये फार्मूला यही कहता है कि E is inversely proportional to R square. ठीक, तो ऐसे केस में अगर आप ई और आर के बीच में ग्राफ खींचते हैं तो क्या होगा। तो यहाँ पर ई और आर के बीच में ग्राफ ड्रा करने के लिए हम क्या करते हैं कि जैसे ये एक्स एक्सिस लिया या वाई एक्सिस लिया, एक एक्सिस की तरफ आप ई ले लीजिए और दूसरी तरफ हम क्या लेंगे, आर लेंगे। तो यहाँ से जब आर बहुत ही कम है, बहुत ही छोटा है, तो देखिए किसी भिन्न का हर छोटा हो और छोटे का जब स्क्वायर करते हैं ना तो और भी ज़्यादा छोटा होता है। जैसे मान लिया कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक है, ठीक है, ये काफ़ी छोटी संख्या है, इसका मतलब ये क्या है, एक बटे सौ है। ठीक है, इसका स्क्वायर करें, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक का स्क्वायर करेंगे ना तो इसका मतलब एक बटे सौ का स्क्वायर हो गया। ठीक, एक बटे सौ का स्क्वायर मतलब एक सौ और फिर ये इतना, तो ये हो जाएगा zero point zero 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 एक हो जाएगा, यानी इसका स्क्वायर करेंगे और भी छोटा हो जाएगा। ठीक है, तो आर पहले से अगर काफ़ी छोटा है, इसका स्क्वायर करेंगे और भी छोटा। किसी भिन्न का हर जितना छोटा होता है ना, वो भिन्न उतनी बड़ी होती है। कहने का मतलब ये है कि अगर आर की वैल्यू कम है तो ई की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा मिलेगी। जैसे जैसे आर की वैल्यू बढ़ती जाएगी, ई की वैल्यू क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। तो इसका जो ग्राफ है वो कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। और अगर आप E and one by R square के बीच में ग्राफ ड्रा करते हैं, ई और वन बाई are square के बीच में ग्राफ ड्रा करते हैं, तो एक सीधी रेखा आएगी ऐसे, बिल्कुल सीधी रेखा, ठीक है। अब आगे आता आवेशों के निकाय के कारण विद्युत क्षेत्र। तो जैसे हमने बलों के आवेशों के निकाय के कारण जो है कूलाम बल या विद्युत बल जो हमने पढ़ा था, उसमें भी क्या पढ़ा था, अध्यारोपण का सिद्धांत। सेम टू सेम ऐसा ही अध्यारोपण का सिद्धांत जो इस केस में लगेगा। तो यहाँ पर हम ये मान के चलते हैं कि हमारे पास ये देखिए कि Q one, Q two, Q three और इस तरह से क्यू वन तक हमारे पास ये आवेशों का एक निकाय है, ठीक है। और यहाँ पर कोई एक बिंदु P है, इस बिंदु P पर हमने कोई एक टेस्ट चार्ज क्यू जीरो रखा हुआ है, ठीक। अब इस बिंदु P पर क्यू वन के कारण जो Electric field इंटेंसिटी है, विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है वो ई वन है। क्यू टू के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो ई टू है। इसी तरह से क्यू एन के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो क्या है, ई एन है। तो बिंदु P पर इन सभी आवेशों के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी यानी ई जो होगी वो किसके बराबर होगी, E one plus E two और इसी तरह से ई एन तक सभी विद्युत तीव्रताओं के सदिश योग के बराबर होगी। तो अध्यारोपण के सिद्धांत अध्यारोपण के सिद्धांत को हम इस तरह से लिख सकते हैं कि किसी बिंदु पर बिंदु आवेशों के समूह के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, किसी बिंदु पर विद्युत आवेशों के समूह के कारण जो विद्युत क्षेत्र विद्युत तीव्रता जो होती है, ई जो होती है, वो किसके बराबर होती है, उस बिंदु पर प्रत्येक बिंदु आवेश के कारण तीव्रता के सदिश योग के तुल्य होती है, ठीक। तो इस बिंदु पर जैसे क्यू वन के कारण ई वन है, क्यू टू के कारण ई टू है, क्यू वन के कारण ई एन है, इन सभी तीव्रता के सदिश योग के बराबर होती है। और यही क्या है, अध्यारोपण का सिद्धांत है। तो अब देखिए कि Electric field इंटेंसिटी की हम यहाँ पर एक एक्सप्रेशन फाइंड आउट करते हैं अध्यारोपण के सिद्धांत के अनुसार। तो यहाँ से ई वन देखिए किसके बराबर होगा। ई वन के लिए ये देखिए कि ये सोर्स चार्ज है, ये टेस्ट चार्ज है, ठीक। तो अभी हमने पिछले आर्टिकल में देखा था कि ये किसके बराबर होता है, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन not. यहाँ पर हमने कैपिटल क्यू रखा हुआ था, यहाँ पर क्यू वन रखा हुआ है, ठीक है। पहले वाले आर्टिकल में कैपिटल क्यू रखा हुआ था यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पर क्या रखा हुआ, क्यू वन। तो ये क्यू वन बाई अब आर स्क्वेयर, are square के बजाय आर क्या है यहाँ पर, आर जीरो वन है, आर जीरो वन का स्क्वेयर और आर जीरो वन का कैप, ठीक। तो देखिए इससे पहले वाले आर्टिकल में हमने यही तो किया था कि E is equal to one by four pi epsilon naught, यहाँ पर क्यू, क्यू की जगह Q one by R square, R की जगह zero one, R zero one और आर जीरो वन का कैप, ठीक है। ये वाला फार्मूला मैंने अप्लाई किया है यहाँ पर, ठीक है। तो अब इसी तरह से ई टू का हम कर लेते हैं। ई टू जो है वो क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught Q two upon R zero two का स्क्वायर और आर जीरो टू कैप। और इसी तरह से चलते चलते हम क्या करेंगे, ई एन तक पहुंचेंगे। ई एन क्या होगा, one by four pi epsilon naught और Q N upon R zero N और इसका स्क्वायर और आर जीरो एन कैप, ठीक। अब इसमें पुट कर देंगे कि E will be equal to कि यहाँ पर पॉइंट पी पर इस पूरे निकाय के कारण जो विद्युत क्षेत्र तीव्रता है वो क्या होगी, इन सभी का वेक्टर सम होगी। तो ये one by four pi epsilon naught Q one upon R zero one का square into R zero one cap plus one by four pi epsilon naught Q two upon R zero two square और आर जीरो टू कैप। इसी तरह से हम चलते रहेंगे और one by four pi epsilon naught Q one upon R zero N का square into R zero N cap, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास थोड़ी जगह कम थी, आपने जो है इस चित्र के ऊपर ये नहीं लिखना है। अब यहाँ से ये तो यूनिट वेक्टर फॉर्म हो गई और आपको पता है कि आर यूनिट वेक्टर किसके बराबर होता है, आर वेक्टर बाई are का मैग्नीट्यूड होता है। तो अगर मैं यहाँ जीरो वन लेता हूँ तो यहाँ पर भी जीरो वन जीरो वन लेना पड़ेगा, ठीक। अगर ये चीज़ मैं यहाँ रिप्लेस करूँ तो E will be equal to one by four pi epsilon naught, Q one पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इस रिप्लेसमेंट का, और आर जीरो वन कैप को मैं लिखूँ R zero one vector by में R zero one, R zero one का स्क्वायर पहले पड़ा है, एक और लिखूँगा तो आर जीरो वन का क्यूब हो जाएगा यहाँ पर, ठीक। वन बाई फोर अगला जो है one by four pi epsilon naught और Q two upon R zero two का cube into R zero two unit vector के बजाय पूरा वेक्टर, ठीक है। इसी तरह से one by four pi epsilon naught Q N upon R zero N का cube into R zero N vector, ठीक। तो ये अध्यारोपण के सिद्धांत के अनुसार एक सदिशों के निकाय के कारण एक बिंदु पर जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो हमारे पास सूत्र आ जाता है। तो प्यारे बच्चों, अगले लेक्चर में हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है हमारा विद्युत बल रेखाएं, विद्युत बल रेखाएं या विद्युत क्षेत्र रेखाएं इसको हम आजकल कहने लग गए हैं, ठीक है। तो ये विद्युत क्षेत्र रेखाएं क्या होती है, इनके गुणों का हम अध्ययन करेंगे और एग्जाम में बहुत बार ये पूछी जाती है। इसके अलावा जो Electric field इंटेंसिटी जो टॉपिक आज हमने पढ़ा है, इस पर आधारित जो संख्यात्मक प्रश्न है हमारे, उन संख्यात्मक प्रश्नों को हम हल करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you, have a nice day.